अलो स्टुडेंट्स आगे ताप सभी का एक्रिपावर ओनलाइन कोचिंग प्लेटफरम पर मैं हूँ शरत जैसा कि पिछली क्लास जो हमारी थी जिसके अंदर हमने एक्रिपावर जैपूर के जो अप्लिकेशन है वहाँ पर आपको मिल जाएगा जिसके अंदर देखो यह आर्पेस्ट को डबलेवा को सारे की सारे आपको अवेलेबल होंगे इसी की तरह जो क्रशी पर यह चक्का देखो यहाँ पर दो तरीके कोर्स है मर पास में एक तो है ल जो दूसरा है रिकोड़ेड और आपको जितने भी टेस्ट सिरीज है और कोर्स का जो रिकोड़ेड कंटेंट है वीडियो यह वो सभी आपको दोनों हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के अदर अवेलेबल हो जाएंगे और जो हमारा नेस्ट कोर्स है जिसकी अभी ल सारे जो recorded वीडियोस है इसके अंदर आपको दोनों मीडियम के अंदर यहां पर हिंदी मीडियम के अंदर भी अवेलेबल हो जाएंगे एक स्टुडेंट्स इसी के साथ हम आगे के जो हमारा कल के जो कुशन थे उनको आगे बढ़ा रहे हैं जिसके अंदर आज का जो सबसे पह आखे गदो सबसे पहलए तरह आपको बता देना चाहता हूं कि ट्राइको ग्रामा जो है एक बहुत ही ज्यादा एफिशेंट क्या है बही ऑय LOग क्रोल एजेंट है लूग कि यह क्या है इसके अंदरी पूछ रहे है विचegस आफ फ ऐफीқविवंग डिस्क्राइब्योग् हमारे पास में पहला option है इसमें it is a parasite of larva क्या यह larva का parasite है जी नहीं यह larva को parasitize नहीं करता इसलिए आपको यह option सही नहीं होगा ठीक है दूसरा option है it is an egg parasitoid देखिए यही जो question है यही आपको इस बार RPSC के जो exam लगा था RPSC का एयारों का जो exam लगा था हाल ही के अंदर 2022 में अभी यह exam लगा था उसके अंदर भी question पूछा गया था निमने लिखित में से जो ट्राइकोग्राम होता है ट्राइकोग्रामा क्या होता है तो देखिए इसका जो लिखingo कांट्रोल करने लिए का मिलिया जाता है न किसके लिए का मिलिया और सब tartे यह ले करने के लिए किया जाता है लेपीड अपटिएरिकारिफ इंसेक पैस्क को कंट्रूल करने के लिए किया जाता है ठीक है अब हम आगे चलते हैं आख जो हमारा कुछन है स्कूशन देखिए वेक्टर ऑफ राइस टूंग्रोड-वाइरस देखिए भही बहुत ही इंपोटेंट है यह क्या है एक तरीकी की वाईराल डीजीज है टिक यह क्या है either by reasonable डीजीज किसमें है यह राइस के अंदर है अब देखो जहां पर भी हम किस की बात करते वेक्टर की बात करते ना वेक्टर क्या होता है कोई भी ऐसा living organism जो क्या करता है मैं किसी पैफोजन को या क्या करता एंक है या लाकर के ट्रांस्मिट कर देथा यान किसी इंफेक्टेड हो व स्भ्रम थो या फालता है यह स्था यह मतलब Whew ग्रीन लीफ में लीफ लिए फ़ोपर li मतलब क्या होता है ग्रीन लीफ होपर होता हुँ ठीक है और इसका जो साइनटेफिक नयम होटा है वह होती नियर फॉटॉटेटिक ठीक है कि यह क्या है देखने ग्रीिव होपर है लेकिन वो डूसरी का सब्सक्राइपimentos कि अब बात करते है अब देखो हम डवलू एच ठीक है तो इसका आंश्वर हay जो होगा राइट आंस्वर जब भी आप से सोभी आप से। राइस की बात कि जाएगी तो व्हार में जाता रित आंश्वर होगा जो का ऑश्व शेंठिवीक क्या है राइपोटेटेक्स सक्रोइब सब्षाइपा है कि हमारा 김 सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूं कि कौन से प्लांट में आती है किस तरीके की फसल के अंदर इसका अटेक देखा जाता है तो ग्रेसिस टंट डिजीज जो होती है वह आती राइस के अंदर ठीक है ग्रेसिस टंट डिजीज कौन से क्रोप में आती है भई राइस के अंदर आती है अब देखो ग्रेसिस टंट डिजीज जो है यह भी कैसी है यह भी एक तरीके की वाइरल डिजीज है अब यह वाइरल डिजीज है और राइस में आती है तो अब जाहिर सी बात है कि इसक तो transmit कौन करता है ठीक है viral disease है rice के अंदर आती तो देखो GLH, GLH का मतलब क्या होता है green leaf ओपर, बीपेच का मतलब क्या होता है brown plant होपर तो देखिए जो green grassy stunt disease जो है viral disease है और इसका जो वेक्टर होता है वो क्या होता है बीपीएच का जो मतलब है यहाँ पर वो है brown plant ओपर ठीक है बीपीएच का क्या मतलब यहाँ पर brown plant ओपर है तो इसका right answer क्या होगा बीपीएच हो जाएगा ठीक है brown plant ओपर क्या हो जाएगा इस question का right answer हो जाएगा तो जब भी आपको क्या लगाना है option के अंदर लगाना है अब देखिए हो सकता है कि कई बार आपको यहां पर ब्राउन प्लांट ओपर ना दे करके इसका आपको डायरेक्ट साइंटिफिक नेम भी दे सकते हैं ठीक तो आपको इसका साइंटिफिक नेम भी याद होना यह क्या है ब्राउन प्लांट ओपर का साइंटिफिक नेम है आपको अच्छे से याद होना चाहिए इसका जो diabetes कौन से क्रॉफ में ट्रांस्मिट करता और aur بتा जेना चाहता हूं कि सिट्रस दिया होके समा होता कि आपके दिमाग में concept यह होना ची, citrus silah जब भी आप पढ़ेंगे तो आप देखोगे कि citrus silah किस तरीके का insect pest है भई, citrus silah जो होता है यह एक तरीके का sucking insect pest होता है, ठीके यह क्या है, sucking insect pest है यह, और मैंने आपको हमेशा से एक ही बात बताईए, जब भी sucking insect pest आएगा, तो उसकी damaging stage या harmful stage कौन सी हो जाएगी, जितने भी sucking insect pest है, इनकी damaging stage कौन सी होती है? देखो, इनकी damaging stage जो होती है, वो होती है nymph और adult, ठीके, nymphs and adult, तो इसी के साथ यहाँ पर आपका यह concept clear हो गया, कि जितने भी sucking insect pest होते है, उनकी damaging stage जो होगी वो कौन सी होगी, nymph और adult होगी और question में, से क्या पूछा गया है कि harmful stage of citrus silla, तो citrus silla के भी कौन सी stage होगी भई, nymph होगा, ठीके, तो nymph क्या हो जाएगा, और दूसरा option हमार पास में क्या है, adult, तो c जो option है, जिसके अंदर क्या लिखा हो है, both a and b, ठीके, तो ये वालो जो option है, हमारा इसको हम क्या मान लेंगे, टिक कर रेंगे यह हमारा क्या होगा, इसमें, right answer होगा, क्योंकि इसने, यहाँ पर option में दिया वा है कि a, जो option है, और b, ठीके, जिसमें पहले option में क्या है, नymph और दूसरे वे क्या है, adult, ठीके, तो ये 2रा ही options का क्या करता है यह यह दोनों ही options को नहां पर दिया वाया तो हमारा जो right answer होगा वो सी होगा बहुत a and b जो है यानि की name for adult stage है वो क्या होगी इसमें harmful stage होगी और citrus सिला जो होता है यह किसका insect pest है भाई citrus सिला जो होता है यह insect pest है citrus का citrus lemon ठीक है citrus और lemon में क्या होता है इसका attack देखने के लिए हमको मिलता है ठीक है तो यहां से question आपके क्या होगे clear होगे इसके अंतर हमको दो चीज़ पता लगी कि एक तो किस तरीकी का pest है इस sucking insect pest है और दूसरी चीज़ यह है कि इसके damaging stage कौन सी है तीसरी चीज़ यह है कि इसमें attack कौन-कौन से plants पहराता है ठीक है students इसके बाद में हमारा जो next question है देखिए next question है हमारा family of rice gandhi bug ठीक है family of rice gandhi bug जो है इसकी family क्या होती है rice gandhi bug की family कौन से होती है तो देखिए students हम बात करते हैं यहां पर जो हमको चार option दिये है पहले था हम उनके बारे में discuss करेंगे पहली जो हमारे पास है family है ledd ठीक है जो ledd family है वही कौन सी family होती है राइस गंदी बग की family होती है ठीक है आपको कुछ books के अंदर यही family को किस नाम से भी दिया होगा पाइरो कोरीडी की नाम से भी दिया हो सकता है ठीक है यही family आपको कई books के अंदर पाइरो कोरीडी की नाम से भी दिया हो सकती है तो आपको confused नहीं होना है एक्च्वल में जो LED family है इसी का ही नाम चेंज होकर के क्या हो गया भाई पाइरो कोरीडी हो गया है ठीक है पहले क्या था पाइरी कोरीडी था और अभी क्या हो गया यह LED हो गया तो आपको confused नहीं होना है यह दोनों ही चीज़े आपको एक साथ books में देखने के लिए मिल सकत और नहीं होगा तो इसका राइट आंसर क्या है LED है LED की LED जो है वो किसकी फैमिली भाई राइस गंदी बग की फैमिली है ठीक है इसके बाद जो हमारा next question है वो देखेंगी देखिए यह भी काफी बार exams के अंदर questions पूछा जाता है और काफी अच्छा है exam के point of view से की hopper burns is a symptom of देखो यहाँ पर दो चीजे हैं कुशन को थोड़ा सा आप समझनी कोशिश कीजगा यहाँ पर एक तो पूछ रहा होपर बरन पूछ रही है ठीक है और पूछ रहा है कि निम्नम ऐसे यह कौनसी क्रोप पर देखने के लिए मिलता है ठीक है hopper burn जो है वो कौनसी क्रोप पर तो स्टुडेंट्स में आपको एक चीज बता जाना चाहता हूं कि जो hopper burn है जनरली हम बात करते तो rice के case में hopper burn आता है ठीक है rice के case में क्या होता होपर बरन देखने के लिए मिलता है लेकिन हम बात करें किसकी mango की तो देखिए mango के अंदर भी क्या होता है कि जो leaf ओपर जो ह कंडिशन होती है वह आती है और rice में भी hopper burn condition देखने के लिए मिलती है ठीक इसी तरीके से cotton में भी ये condition देखने के लिए मिलती है तो इसका जो right answer होगा वो क्या होगा आपके पास में all of the woe ठीक students आपको hopper burn देखते ही rice को टिक नहीं करना है मैं आपको पहले एक चीज बता जाएगा क्योंकि mango के अंदर भी hopper burn symptom देखे जाते हैं ठीके students next हमारा जो क्यूशन है कि देखिए गंधी बग अटेक्स ओन ठीके हो सकता क्यूशन में आपको crop का नाम ना दे और direct insect का नाम दे करके पूछ ले कि कौन सी crop का इंसेक्ट है तो आपको वो भी concept clear होना चाहिए तो देखो सबसे पहले तो आपको दिमाग में concept आना चाहिए कि गंधी बग अटेक्स ओन तो गंधी बग एक्च्वल में है ठीके यह कौन सा है भई इंसेक्ट पैस्ट ऑफ राइस सबसे पहले तो यह पता होना चाहिए कि राइस का पैस्ट है यह ठीके तो हमारा एक जो concept है यहां clear हो गया तो गंधी बग किसका पैस्ट है राइस का पैस्ट है अब बात आती है कि वह राइस में भी कौन सी स्टेज के अपर उसका अटेक देखने के लिए मिलता है ठीके क्योंकि जो गंधी बग होता है एक particular stage होती है राइस के case में जब राइस वहां उस stage तक पहुंच जाता है उसके बाद ही क्या होगा राइस के अंदर गंधी बग का attack हमको उसमें देखने के लिए मिलेगा तो हम देखें होता उसका अटेक देखने के लिए मिलता है तो आपका जो right answer होगा वह क्या होगा यसमें बी होगा और grain filling stage देखो grain filling stage और joh milking stage है वह लगबग similar stages ही है ठीक है उनको similar stage है तोolly जो actually इसका answer जाएगा वो क्या होगा भी milking stage होगा अगर milking stage आपके option में नहीं दिया होगा तो क्या होगा grain filling stage वाला भी option सही माना जाएगा ठीकी students तो देखिए दोनों ही चीज़ा आपको मालूम होना चाहिए कि grain filling stage पर भी हो सकता उसका attack और milking stage पर भी उसका attack हो सकता है लेकि option का जो favorable है कौन सा option ज्यादा सही रहेगा तो वो कौन सा रहेगा इसमें milking stage ज्यादा सही माना जाएगा ठीकी students दें उसके बाद में जो next option है हमारे पास में next question देखिए dead hurt in rice is caused by which insect pest देखो बहुत अच्छा question है यहाँ पर आपको पहले ही एक important बात बताईगी है कि dead hurt टीकि dead hurt जो है rice में वो किस insect की वज़े से होता है देखिए सबसे important बात है मैंने आपको एक time पहले बताया था कि जब हम सोरगम के pest पढ़ रहे थे तो मैंने उस time पर आपको discuss कि क्या था कि कोई भी insect अगर किसी भी plant का क्या कर रहा है stem के अंदर feed कर रहा है तो वहां कौन सी condition आएगी dead hurt वाली condition आएगी ठीके अब देखो यहाँ पर question किस तरीके से दिया हुआ है कि इसमें पूछा गया आपसे dead hurt जो है rice में कौन से insect की वज़े से होता है अब देखो यहा अब देखो exam के point of view से बहुत ही अच्छा question है जिसके अंदर क्या पूछागे rice का जो dead hurt है किसकी वज़े से होता है तो हम एक एक option को देखेंगे सबसे पहले तो पहला option जो क्या है वो है declodispa army zera क्या होता है सबसे पहले तो declodispa army zera का जो common name यहां पर देखो हमको scientific name दिया होगा ठीक है इसके बाद में क्या है next को न फेलोक्रिस madeम अले जो होता है वो क्या होता है rice leaf folder होता है यह क्या होता है rice leaf folder होता है तो यह भी क्या नहीं होगा इसका right answer नहीं होगा ठीक है अब देन निम्फुला Dempacteri dose ठीक है, एक तो ये हो जाएगा then इसके बाद में आता है आपके पास स्कर्गोंपेगा इंसर्ट nuts देको, स्कर्गोंपेगा इंसर्ट तूlex जो है ये आपका क्या होगा यहाँ पर है राइट आंसर होगा तीक है इसको फेगा answer tools क्या होगा right answer होगा यह क्या होता भई yellow stem borer तीक है यह क्या होगा yellow stem borer और yellow stem borer जो होता है वही क्या होता है भई इसको यह rice का monofagus pest भी है तीक है rice का monofagus pest भी है यह बहुत ही important आपके पास में example है बहुत बार यह exam में के अंदर question पुछा जाता है कि which one is the monofagus pest of rice तो इसको फेगा answer tools जो है यह क्या है yellow stem borer जो है rice का monofagus pest है और यह क्या करता है causing dead hurt ठीक है causing dead hurt तो इस question का आपके पास में right answer जो जाएगा with explanation हम बात करें तो कौन सा जाएगा भई जाएगा ठीक है इस को फेगा answer tools जो है वो क्या है rice का yellow stem borer है और इसी की वज़े से rice में कौन सी condition आती है dead hurt की condition आती है इसके बाद मुझे हमारा next और important question है वो देखेंगे देखो देखिए alternate wetting of rice field is done for the management of which insect pest देखिए क्या कहना चाता है क्यों यह कहना चाता है कि जो rice का field जो होता है उसको time to time पानी से भर देने की वज़े से या time to time पानी से अगर हम उसको भर देंगे तो उसकी वज़े से हम कौन से insect pest को control कर सकते हैं देखो rice के field के अंदर अगर हम time to time पानी भर दे और एक बार उसको क्या कर दे पानी पूरा निकाल देते हैं तो इससे जो होता है वो हम कौन सा pest control कर सकते हैं तो देखो हम बात करते हैं किसकी rice case warm की rice case warm को control किया जा सकता है क्या? जी नहीं किया जा सकता, ठीके तो हमारे यो क्या नहीं होगा इसके अंदर option right नहीं है ये फिर बात करते हैं किसकी rice hispa की, देखो rice hispa को भी इस method से control नहीं किया जा सकता, ठीके फिर बात आते हैं मैरे पास में किसकी? brown plant hopper की देखो brown plant जो hopper है सबसे पहले तुमें आपको बता दू कि यह कहाँ पर feed करता है यह अधिकतर जो plant होता है plant का जो lower part होता है सबसे पहले तुमें आपको यह concept बता देता हूँ यह कहाँ पर feed करता है lower side of the plants ठीक है अब देखो concept समझनी कोशिश कीजेगा brown plant hopper को एक कैसे control कर सकते क्योंकि brown plant hopper जो होता है वो कैसा होता थोड़ा शर्मीले सुभाव का होता यानि कि plant के उपरी हिस्सों पे नहीं दिखाई देता plant के जो stem है जो कहाँ बिल्कुल जमीन वाला हिस्सा यानि lower side पे ज़्यादा दिखाई देंगे अब क्या होगा अगर हम पानी से इनको भर देते हैं फिल्ड को तो lower side पे होने के वज़े से क्या होता है यह डूब जाते हैं उसके अंदर या वहाँ से चले जाते हैं ठीक है तो क्या किया जा सकता है अल्टरनेट वेटिंग करने से यानि टाइम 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 फिल्ड को पानी से भर देने की वज़े से हम किसको कंट्रोल कर सकते भई ब्राउन प्लांट होपर को कंट्रोल किया जा सकता है तो conceptual question है इसका ध्यान रखिएगा अगर आपको दे दिया जाए हो सकता है ब्राउन प्लांट होपर क्योंकि यह ब्राउन प्लांट होपर कहां होता है जनरली लोवर साइड ऑफ दे प्लांट पे रहोता है ठीके स्टुडेंट्स इसके बाद में जो हमारा next question जो है next देखिए देखो question बड़ा अच्छा है इसके अंदर क्या पूछा गया है आपसे scientific name दिया हो भई देखो यह सारे के सारे जो हमारे पास में question है मैं आपको सिर्फ यह बताना चाहता हूँ कि question आपसे किस-किस तरीके से पूछा जा सकता एक्जाम में किस लेवल के question आपको एक्जाम में पूछे जा सकते हैं और हम बात करें किसी RPSC के हम बात करें तो RPSC का जो डबल यो का है यह दूसरे जो एक्जाम में जैसे कि हम बात करें आपको जरूर देखने के लिए मिलते हैं तो अगर आपको इस एक्जाम के अंदर question attempt करने तो इस तरीके के आपको तयारी करनी पड़ेगी जिसके अंदर आपको हर एक concept क्या हो clear हो ठीक है तो देखो डिकलोडिस्पा आर्मिजेरा is the scientific name of which insect pest देखो डिकलोडिस्पा आर्मिजेरा है वह कौनसे insect pest का scientific नैं everywhere है अब हम इसको एक्क करके देखेंगे क्या यह ग्रामपोर औरॉटरका scientific नैम है कि यह जी नहीं कि क्योंकि ग्रामपोड़़ बरॉटरका scientific नैम नहीं एक का scientific नेम उता है लेकिन यहाँ पर हम याँ दिया वा Repees गांपोड भॉणर ठीक है तो यह क्या नहीं होगा इसका राइट आंस्वर नहीं होगा बट आपको क्या होना था इसका Commons नेम और साइंटिफिक नेम दोनों पता होना था था है फिल्मडopard इसका scientific name होता है Declodispa Armizera इसका scientific name क्या होता है Declodispa Armizera Declodispa Armizera हो गया ठीक है देन इसमें बात करें निम्फुला देमपक्टेलस ठीक है निम्फुला देमपक्टेलस वीट एफिड वीट एफिड का scientific name होता है Macrocephum ठीक है यह क्या होता है Macrocephum species तो देखे इसका जो राइट आंस्वर होगा students वह कौन सा होगा यहां पर हमारे देखो वह होगा आपके अच्छा प्रश्ण है देख के लिखे अच्छा प्रष्ण है अच्छा प्रश्ण है देखिए Trigograma zeponicum जो है न ये भी क्या है Trigograma की ही एक species है देखिए भई Trigograma zeponicum जो होता है Trigograma की ही एक important species है जो कैसा है host specific है देखो ये क्या है host specific है देखो Trigograma zeponicum is released to control of which insect pest of rice की rice के अंदर Trigograma zeponicum को अगर हम use में लेते हैं तो वो किस तरीके के insect pest को control करने काम में आता है तो देखिए भई वो इसका right answer जाएगा आपके पास में क्या rice का stem borer कौन सा हो जाएगा ये rice stem borer जो होगा क्या होगा इसका right answer होगा तो हमेशा आपको ध्यान में रखना है Trigograma zeponicum जो है वो किस के लिए काम में लिया जाता है rice stem borer और इसी को क्या कहा जाता है yellow stem borer ठीक है ये तो ये भी आपको चीज ध्यान में रखनी है ये क्या होता है येलो stem borer भी इसी को कहा जाता है ठीक है तो ये क्या है हमार पास ये concept है Trigograma zeponicum host specific है और कौन से host के लिए काम में लिया जाता है ये ये लिया जाता है yellow stem borer के लिए और rice stem borer और yellow stem borer दोनों एक ही चीज होती है ठीक है इसके बाद में हमारा जो next और important question देखिए क्या है देखो ये भी बहुत अच्छा question है आपके exam के point of view से कि देखो dead hurt and more side tillers भाई देखो यहाँ पे दो condition आ रही है पहली condition कौन से है dead hurt है और दूसरी जो important condition वो क्या है भाई more side tillers ठीक है वो कौन से condition है more side tillers जो है देखिए dead hurt and more side tillers in sorghum कौन सी crop में in sorghum is the damaging symptom of damaging symptoms caused by देखिए ये आपको देखना होगा कि dead hurt भी हो रहा है और more side tillers भी निकल रहे है तो सबसे पहले मैं आपके चीज बता देना चाहता हूं dead hurt और more side tillers is the most identified or characteristic feature of stem damage in sorghum कि sorghum में जब भी stem का damage होगा ठीक है या कोई भी insect pest जब भी sorghum के damage को insect करेगा ना तो देखिए ये दो condition आएंगी ही आएंगी most important favorable question जो है वो यहां पर आपको examiner पूसता है दोनों condition दे करके dead hurt भी हो रहा है और side tillers भी हो रहा है किसमें sorghum में तो यह कौन से insect की वज़े से होगा तो देखो यहां पर हमको फिर से scientific name दिये हैं common name नहीं दिया हुआ तो देखिए students आपको यह चीज़ पता हो नीची कि scientific name की बहुत importance है डायरेक्ट आपको scientific name देखर के question पूछे जाने लगे हैं तो देखो पहला option क्या है chiloparteles देखो chiloparteles क्या होता भाई चीलoparteles का जो common name है वो होता है spotted stemborer यह होता है spotted stemborer ठीके यह spotted stemborer है तो इसके बाद में हम बात करते हैं इसपर डाप्टेर फूर्गी परड़ा इसपर डाप्टेर फूर्गी परड़ा का common name क्या होता है यह होता है कि यहोता है भालाइर्मिक फिर है इसके बाद में हम बात करें अथ्रीजोना सोकाटब अथ्रीजोना एक verse क क्या होता है यह होता है सोर्गम श्ट्फलाई आत इंट जहाई और संलिंदे खरा इससर फैसे हैं इही जो इनसेक्ट है सोर्गम का जो यह क्या है सोर्गम शूटनाई क्या है बहुत ही master इंसक्ट पैस्ट है है और इस major insect पैस्ट कि वज़े से इक सुर्गम में कॉन सिस्टेश देखने के लिए मिलती है खी बई इसमें कौन सा क्या होगा भई डेड हर्ट भी होगा और कौन सी कंडिशन आती है इसमें मोर साइट टीलर्स ठीक है मोर साइट टीलर्स जो है ये दोनों ही कंडिशन किसके अटेक में देखने के लिए मिलती है और इसका अटेक आता कब है इसका अटेक जो होता है वो 4 वीक के जब करोप हो जाती है, सबसे जादा इसका अटेक जो होता है वो शुरुआत के 4 हफ़तों के अंदर ही आता है, और यही कुशन आप से एक्जाम में पूचा जाता है, ठीक है, इसके बाद में हमारा जो next important question है वो देखेंगे देखो यह भी काफी अच्छा question है कि site of pupation देखो यहाँ पर pupation कहां होता है उसकी site हमसे question के अंदर पूछी गई है site of pupation of mage stem borer and sorghum shoot fly देखो यहाँ पर थोड़ा सा high level का question है जिसमें एक ही line के अंदर हमको दो चीज पूछी हुई है देखो दो चीज क्या के पूछी हुई है एक तो हमको mage stem borer है उसके बारे में पूछा हुआ है ठीक है और इसी line के अंदर हमसे क्या पूछा गया है और Queshin के अंदर क्या पूछा गया है, कि Metz Stem Borer और Sorgum Shoot Fly का Pupation का होता है. ठीक है, Metz Stem Borer और Sorgum Shoot Fly का Pupation चो होता है, वो कहां बनता है, तो देखो, सबसे पहले मैं आपको यही चीज बता दना चाहता हूं, कि Metz Stem Borer जो है, Metz Stem Borer, और जो सोर्गम शूट फ्लाई है दोनों के दोनों कहां होता है इनका प्यूपेशन ये दोनों के दोनों ही कैसे होते है भाई ये स्टेम फिडर्स होते हैं इनका जो डेमेज होता है कहां देखने के लिए मिलता है और जो डेमेज का होगा stamp के अंदर देखने के लिए मिलेगा अब देखो stamp feeders हैं सारे stamp feeders है यानि stamp पर फीड करते हैं तो जाहिट सी बात है इनका जो preparation की site होगी, वो भी कहाँ होगी stamp के अंदर ही होगी ठीक हे ? यह भी कहाँ होगी ? stamp के अंदर ही होगी तो यह हमारा concept है पहले ही हमने concept clear किया है then अब हम इसके option देखते हैं ठीक है option हमारे पास में क्या है पहला option जो है वो क्या है stem and soil नहीं इसका answer soil तो नहीं हो सकता हमने पहले ही बात कर ली कि यह दोनों के दोनों stem feeders है तो इनकी pupation की site भी कहा होनी चाहिए stem ही होनी चाहिए तो हमारा पहला option जो है वो हम क्या नहीं कर सकते यह पहला option जो है इसका right answer नहीं है ठीक है दूसरा option क्या है soil and soil देखो दोनों ही का जो pupation होता है वो stem के अंदर होता है जबकि B जो option है 소il and soil तो ये भी नहीं होगा ठीक है फिर जो हमारा C option है वो क्या कर रहा है stem and stem तो देखिए इन दोनों का जो pupation है वो stem के अंदर हो रहा है जैसा कि हमने बात कर ली है तो क्या होगा इसका right answer कौन सा जाएगा भाई C की sorghum should fly और merge stem border दोनों का ही जो pupation की site होती है वो कहां होती है stem के अंदर होती है तो right answer क्या हो जाएगा इसका C हो जाएगा जिसमें क्या है stem और stem है ठीक है इसके बाद में जो हमारा next question है वो देखेंगे proper specific and alley formation is done for the management of which insect pest of rice भाई देखो ये भी बहुत अच्छा question है proper specific and alley formation ठीक है proper specific and alley formation जो होता है spacing का मतलब क्या होता है दो plant के बीच की जो gap है वो कितना होना चीए और alley formation का मतलब क्या होता है दो lines के बीच का जो gap होता है यानि जिसको हम बोल सकते हैं कि जो दो गलिया है ठीक है plants की जो रोज हैं उन दो रोज के बीच के अंदर कितना gap है वो proper होना चीए मैंटेन होना चीए तो उसके वज़े से भी हम क्या कर सकते हैं किसी insect की pest को control कर सकते हैं किसके कैस में rice के कैस में तो देखिए इसका right answer जो होगा वो क्या होगा भाई brown plant होपर ठीक है यह क्या है brown plant होपर है ठीक है then rice galmese होगा कि इसका answer जी नहीं rice green होपर होगा जी नहीं all of these होगा जी नहीं तो देखिए कि students एक ये भी बात है कि कभी भी आप क्या नहीं कीजिए option के अंदर all of these देखते ही all of these को कभी टिक नहीं करना है वो टिक इसलिए नहीं करना है पहले आप question अच्छे से पढ़िए options को अच्छे से देखिए ठीके then उसके बाद में ही आप आगी का जो decision है वो लीजिए कुछ student रस होते है कि question पढ़ा नहीं आदा question पढ़ते last में all of this देखते और उस all of this को tick कर देता तो यह सबसे गंदिया आदाते कभी भी all of this को direct tick नहीं करना है बिना question को ध्यान से पढ़े तो इसमें क्या होगा प्रोपर स्पेसिफिंग और एले फॉर्मेशन जो होता है वो किसके लिए किया जाता है बहुत ही अच्छा शांदार प्रशन है हम आपके सामने एक से बढ़कर एक प्रशन लेकर के आ रहे ताकि आपके जितने भी concept है एंटोखे कि वहां से किस तरीके का प्रशन आपसे पूछा जा सकता है वो सब कैस में सब क्लीर हो सके इसलिए देखो रॉफिडो सी फर मैडिस जो होता है और कौन सी क्रोप का यहban क्रोपका नहीं होता तो इसका आंसर ए नहीं होगा ठीक है देन हम बात करें एफिड ग्राउंड नट और मेज ये एफिड तो होता है लेकिन ग्राउंड नट और मेज में नहीं होता ठीक है तो ये भी इसका राइट आंसर नहीं होगा इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन क्या है हमारे परपास में एफिड मेज औन्षूर्गम हाँ बिल्कुल देखो ये क्या होता है एसका इशा तरीक हो जाएगा तो तरीकों जो मतलब क्शेच Champions हम यहाँ पर डिसकस कर रहे हैं देन उसके बाद में प्यूपिशन साइट ऑप सोरगम गाल मियाज देखो प्यूपिशन साइट से भी आजका टुशन पूछे जाने लगे तो आपको ये भी पता हुना अची कि जो सोरगम ईुपिशन कहभी तो उसका होता है तो वह होगा आपके पास में कहां भरी इन ओवेरीज, क्योंकि जो उसका लार्वा जो होता है, वो कहां पर feeding करता है, वो ओवेरीज में ही feeding करता है, ठीक है, इसके बाद में जो next question है, देखो, डेलफ़ सीडी जो होता है, यहां पर आपको family पूछी गई है, family दीवी है, और ये question में यह पूछा गया कि Delphi CD में किस तरीके के insects आते हैं ठीक है Delphi CD में कौन से insects आते हैं बही देखो Iphid जो होता है Iphid आएगा क्या नहीं Iphid नहीं आएगा क्योंकि Iphid जो हता है वो family Iphididy में होता है Whiteflies जो होती है वो family Allurididy में होती है लीफ ओपर जो होता है वो सिकेडिलीडी में होता है तो इसका राइट आंसर क्या होगा भई प्लांट ओपर्स में होगा यानि डेलफा सीडी जो फैमिली है डेलफा सीडी फैमिली में कौन से इंसेक्ट आते हैं प्लांट ओपर्स आते हैं ठीक है आई बास समझ में नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट आपके पास में, what is the common name of the Maru का वितराता, भई देखी ये भी क्या है, exam के point of view से important है कि Maru का वितराता जो है, वो किसका पेस्ट है, ठीक है, कि what is the common name, देखों, यहाँ पे common name पूछा जा रहा है हमसे, क्विशन समझनी कोशिश कीजिए, यहाँ पे हर एक क्विशन के अंदर कुछ ना कुछ नया देखने के लिए मिल रहा है आपको, कि पहले तो आपको scientific name पूछे जा रहे थे, लेकिन इस क्विशन में आपको क्या पूछा जा रहा है, इसका common name पूछा जा रहा है, तो यहाँ इसका right answer क्या होगा, spotted pod borer होगा, और जो मारू का विटराता है, वो किसका insect pest है, pulses का, ठीक है, insect pest of pulses, आई बास समझ में, यहाँ पर हुआ आपका clear, यह insect pest of pulses है, तो pulses के अंदर क्या होगा, इस मारू का विटराता का damage देखने के लिए मिलेगा, और मारू का विटराता का damage होता जनरल यह कौन सी crops में देखने के लिए मिलता है बही, coffee में, coffee में इसका I take देखने के लिए मिलता है, moong bean हो गया, ठीक है, उड़ध bean, तो यह सारे के सारे क्या है कुछ important इसके example है, जिNDके अंदर क्या होगा, इसका I take देखने के लिए मिलता है, इसके बाद में जो हमारा next question ह नहीं होगा यह सब्सक्राइब आपको देदिया गया है और इसका आपको पूछा जा रहा है तो देखो यह क्या होता है रेड ग्राम पोड़ बोरर होता है क्या जी नहीं बाई तो आपको option के अंदर या question के अंदर scientific name देखर के भी क्या पूछा जा सकता है उसका common name पूछा जा सकता है तो आपको common name, scientific name, उसके family और उसका order के साथ साथ में वो कौन सी crop का insect है ये 5 चीज़े तो बिल्कुल basic आपको याद होनी होनी चीज़ ठीक है जाने की जैसी जो appearance होती है फिल्ड में वो किस तरह के insect किसी वज़े से आती है तो देखो grazing by cattle like appearance is caused by which insect pest of groundnut पहली बात तो यहाँ पर हमको दो चीज़े देखने के लिए मिल रही है तो groundnut है question के अंदर और दूसरा option है grazing by cattle तो यह दो चीज़े जो हैं आपको exam के अंदर पूछी आती है कि जो groundnut का फिल्ड होता है जिसके अंदर किस तरीकी के appearance नजर आती ही कि उस पर जो मवेशी है यानि जो गाई भेह से क्या कर चुके हैं उसको चर चुके हैं या उसको खा चुके हैं तो इस तरीकी की condition होती है वो groundnut में कौन सा इंसेक पेस्ट के विज़े से देखने के लिए मिलती है तो देखिए हम बात करते हैं कि इसकी white grub beetle की तो देखो white grub beetle जो होता है उसमें इस तरीके की experience देखने के लिए नहीं मिलती क्योंकि वो कहां पर फीड करता है plant की roots के उपर फीड करता है ठीक है then हम बात करें termites की तो termites में भी ऐसी stage नहीं आती नहीं ground नहीं जो white grub उसमें भी इस तरीके की attack नहीं आता बट हम किसके बात करें red hairy caterpillar जो है ठीके red hairy caterpillar जो है यह क्या होते है एक तरीके defoliator होते हैं red hairy caterpillar यह क्या होता है defoliator होता है कि defoliator का मतलब क्या होता है भाई कि plant की जो leaves होती है उनको पूरा पूरा खा जाते हैं और इसकी वज़े से ही क्या होता है field के अंदर किस थरीकी के appearance आती है grazing by cattle याने की field में ऐसा लगता है कि पूरी crop को क्या कर लिया है जानवरों ने खा लिया है ठीक है तो किसकी वज़े से आती है red hairy caterpillar के वज़े से आती है तो यह students आज ही जो हमारी class थी आपको most 20 important question बताएगे हैं जिसमें आपको exam के अंदर एकना एक प्रेशन तो जरूर देखने के लिए मिल ही सकता है next class में आगे के 20 questions होंगे वह हम next class में discuss करेंगे ठीक है आज ही class के लिए इतना ही thank you all of you